आपको मेरे चानल के स्वागत है आज हम सीखेंगे टेडी ब्यार बनाना टेडी ब्यार बनाने के लिए हमें चाहिए एक फेस्ट अवन जो मैंने ये लिया है और हमें चाहिए कुछ एलास्टिक और मैंने ये लेस छोटी छोटी और ये एक मीडियम साइस का लेस करकर दिया है तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा देरा ध्यान से देखिये तावल का जो दोनों हिश्चा है उसको आपको ऐसे फोल्ड करके मीडिल पे लाना होगा इसी तरह से दूसरी साइट को भी कि उसी तरह से फोल्ड करते जाएए अब इसे पलट दीए बीच से ऐसे इसे पकड़िये तावल को अब आप देख सकते हैं नीचे से ये दो बाला हिस्चा है ये बाले हिस्चे को आपको घुमा कर दूसरी तरह पलाना पड़ेगा आइसे इस वाले हिस्चे से थोड़ी उपर आपको ये बाला हिस्चा फोल्ड करना पड़ेगा अब जो ये पोर्शन है ये दो पोर्शन आप देख सकते हैं इसको आप थोड़ी ओपिन कर दीजे आइसे थोड़ी दोनों साइट को आप ओपिन कर दीजे हो गया अब जो यहाँ पे जो ये वाला पोर्शन है इसे आपको इसी तरह मेजर कर ले इसी तरह पकड़िए ताकि उसका सर बन जाए ऐसे अब मैं क्या करूँगी इसी हिस्से को मैं एलास्टिक से बांदोंगी अच्छी तरह से अच्छी तरह से कीजिए गा ये हो गया अब जो ये वाला हिस्सा है इसे थोड़ी आप ऐसे करके उपिन कर दीजे थोड़ी बहुत ना करें अब इस वाले हिस्से को ऐसे पकड़ कर आपको एलास्टिक लगाना पड़ेगा इसी तरह इस साइट को भी आपको थोड़ी ओपन करके ये एलास्टिक लगाना पड़ेगा ये हो गया आप देख सकते हैं अब बीज वाले हिस्से को और भी टाइट करने के लिए आप एक और एलास्टिक लगा सकते हैं ताकि यो पूरी तरह सेट हो जाए इसे ये आप देख सकते हैं ये हो गया अब मैंने ये लेस लिया है छोटी कट करके यहाँ पे एक बो बनाने के लिए ताकि ये जो इलास्टिक है वो दिखाई ना दे अच्छी तरह से इसे बां देजिए ये वो गया अब ये वाले हिस्से को भी मैं ढखने के लिए छोटा लेस कट किया है अधुरी टीक से कि बां दीजिए ये इसे करके नं her दूसरी पोस्टर में उसको भी आप इसी तरह से छोटी लेस लेकर माल दीजिए दाकी वो इजो इलाच्टिक है वो आपको दिखाई ना दे अब जो यह वाला पॉर्शन है जो ज्यादा है उसे आप कैची से कट कर दीजिए यह हो गया आपका टेटी पीर रेटी अगर आपके बच्चों में अगर आप घर में वच्चे है तो उसके लिए आइडियल गीफ्ट है बच्चे को आप आने लेकर बना कर दे सकते हैं थैंक्यू फॉर वाचिंग लिस ऐसे और भी मज़दार चीज सेखने के लिए मेरे चानल को प्लीज सब्सक्राइब केजिए अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और कमेंट करना ना भूलिए थैंक्यू